इस बड़ी चर्चा में कुछ खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे तारुफ आपका करा दूं। सबसे पहले Satish Prakash राजनीतिक विश्लेषक हैं, हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। A.K.Vajpayee जी प्रवक्ता एलजेपी के हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं। साथ ही साथ Sudhanshu Trivedi प्रवक्ता बीजेपी के अब से थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे। Danish Rizwan प्रवक्ता हम के, वो हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। सबसे पहला सवाल Satish Prakash जी आपसे, mayawati ने आज ये एकदम स्पष्ट कह दिया कि अब आगे भी कोई गठबंधन नहीं होगा, ये गठबंधन टूट गया है। इसको सुन के आपको कोई हैरानी हुई?
नहीं नहीं, देखो मेरे हिसाब से राजनीति में एक नियम है, राजनीति क्या किसी भी फील्ड में, अगर आप राजनीति में या किसी भी फील्ड में सफल हो जाते हैं तो आप कभी भी जो आपकी कमियां हैं वो हमेशा ढक जाती है।
हम्म।
कमियां ही जब निकल के आती है जब किसी भी फील्ड में आप असफल हो जाते हैं।
आपको हैरानी हुई कि नहीं सतीश जी?
गठबंधन जी, इसमें हैरानी वाली कोई बात नहीं है।
नहीं हुई?
इसमें देखो, अगर अगर गठबंधन में जिन उस, जिस उद्देश्य को लेकर के गठबंधन हुआ वो कहीं ना कहीं उस उद्देश्य में हम नाकामयाब रहे, इसमें कहीं कोई दोहराई नहीं।
क्यों नहीं हुई? सतीश जी, हैरानी क्यों नहीं हुई? हम्म। हम्म। हम्म।
और नाकामियां के कारण जो भी खामियां रही होंगी ना, उन खामियों को जानने का तो कारण होना चाहिए ना।
हम्म। हम्म।
हम भी एक राजनीतिक दल हैं, इस देश की एक नेशनल पार्टी है।
एक एक बात बताइए सतीश जी, बिल्कुल।
नेशनल पार्टी होने के नाते हमारा यह दायित्व है कि गठबंधन में ऐसी क्या-क्या कमियां रहेगी कि वो अपनी जो अपेक्षित जो सफलताएं थी उनको वो प्राप्त नहीं किया, तो इसमें क्या दिक्कत है?
हम्म। ठीक है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। अब मेरा एक सवाल सुनिएगा बहुत ध्यान से।
जी।
आप कह रहे हैं कि गठबंधन में कमियां हो उसको ढूंढने की बहुत जरूरत है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन गठबंधन केवल एक व्यक्ति के मिलने से तो नहीं होता, दो पार्टियां आपस में आती है ना।
जी जी। नहीं, जी जी जी।
बीएसपी सिर्फ समाजवादी पार्टी की कमियां क्यों गिना रही है?
नहीं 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 नहीं
बीएसपी ने खुद का मंथन किया कि वो क्यों फेल हो गई। फेल देखिए, फेल मैं इससे कह रही हूं क्योंकि शून्य से दस का आंकड़ा आपने छुआ है, उसके बाद भी आप फेल बता रहे हैं अपने आप को। आप केवल बीएसपी जो है वो समाजवादी पार्टी की कमियां क्यों गिना रही है? दोनों को आत्मचिंतन करने की जरूरत थी ना, बीएसपी ने की आत्मचिंतन।
नहीं नहीं, आप मुझे एक बात बताइए कि अगर उन्होंने ये बात कही है कि अखिलेश जी से टेलीफोन की बात का ना होना, दूसरी बात सलेमपुर की जिस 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 सीट का उन्होंने रेफरेंस दिया है उस सीट में उन्होंने ये कहा कि रामनाथ जो रा, राम कोविंद जो चौधरी साहब हैं वो सपा के एक बड़े लीडर हैं और उनके बारे में जिस तरह के वहां के संगठन ने उनको बताया, ये ये चर्चा आज नहीं हुई, ये चर्चा पहले से हो रही थी, जब इलेक्शन के टाइम में भी ये बात हो रही थी कि भाई इन लीडर्स को आप समझाइए।
हम्म। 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 हाँ। हाँ। तो अच्छा ठीक है, इतना वक्त 20-25 दिन का वक्त क्यों लगा? 2 जून को जब mayawati press conference कर रही हैं, उन्होंने कहा कि हम उपचुनाव नहीं लड़ेंगे।
जी।
वो बीएसपी पार्टी जिसने आज तक उपचुनाव नहीं लड़ा, उन्होंने कहा एसपी के साथ उस समय उन्होंने विधानसभा में तोड़ दिया।
नहीं नहीं, आज तक नहीं है। नहीं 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 नहीं, आप ये, ये, ये गलत कह रहे हैं। नहीं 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 नहीं, पिछले काफी दिन आप ये नहीं ये ये नहीं कह सकते कि बहुजन समाज पार्टी ने कभी उपचुनाव नहीं लड़ा।
अब अब वो 20 दिन बाद क्यों ऐसे कह रही हैं? हम्म।
पिछले दस साल में हम उपचुनाव नहीं लड़े, इसमें कहीं कोई दराई नहीं।
हाँ।
लेकिन बहुजन समाज पार्टी पिछले दस साल से इस देश के सामने नहीं है। चौरासी से हम आए, चौरासी के बाद में 93 में हमने सपा और बसपा के बीच में गठबंधन हुआ और जहां पर एक नारा लगा कि मिले मुलायम काशीराम, हवा में मुड़ के जय सिया राम, और इतनी बड़ी सफलता उस गठबंधन ने प्राप्त की जब मंदिर का मुद्दा बहुत बड़ा था तो कहीं ना कहीं लीडर, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और आप मुझे एक बात बताइए कि ये बहुजन समाज पार्टी की ये खासियत है कि उसका वोटर्स जो है, चाहे हमने सपा के साथ गठबंधन किया हो, चाहे हमने आरएलडी के साथ गठबंधन किया हो या कांग्रेस के साथ 96 में गठबंधन किया हो, बहुजन समाज पार्टी का वोट 100 परसेंट ट्रांसफर कराने की उसकी ताकत है।
हाँ। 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 हम्म।
वोट ट्रांसफर होता है, इसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
हाँ। अच्छा, अब अब मैंने बहुत बहुत शांति से आपको सुना।